हाई एव्रिवान और वेलकम टू एए मास्टर तो आज हम चैट जीपिटी का रिजनिंग टेस्ट लेने वाले हैं तो देखते हैं आज चैट जीपिटी मैट्स के क्वेस्टेन सॉल्ब कर बाता है किने हम उसको कुछ टॉप सवाल देने वाले हैं तो यह विड़िव बहुत इंपरेसिंग होने वाल है तो लेट सी तो स्टाट कर पेड़े हैं और सो इजी सवाल से तो इफ आई आप तन अपलस आई एट वन आपल तन अपलस तो आप्लस दो आपन आप पलस दो अपलस दो आप आप अप तो यह बहुत ही सिंपल सवाल है, इसने अंसर भी सही दिया है, if you have 10 apples and you have 1 apple, then you would have 9 apples left, यह आपको सिंपल दिख रहा होगा, but एक मेशीन के लिगे, आपके questions को पढ़के इसको solve कर पाना, it's a very difficult thing, तो यह इसने हल कर दिया, यह easy question था, अब थोड़ा सा question कर लेबल, if x plus y is equals 2 and x minus y is equal to 1, then find x and y, okay, so यह रादम सा सवाल मेन उसको दिया, let's see, okay, fine, okay, so इसने अब पहले तो 2x equals 3 कर दिया, x equal to 3 by 2 and y equals 1 by 2, I think यह सही जवाब है, या 3 by 2 plus 1 by 2 या 2 and 3 by 2 minus 1 by 2 is 1, so हमने जो question पूछा था, इसने actually इसका सही जवाब दिया है, आप देख सकते हैं, so it is very smart, so यह पुरा equation भी solve कर सकते है, so आप इसका, like आप समझ सकते हो how powerful it is, so like बच्चे इसको directly use कर सकते हैं, like उसका questions को उनका जो भी questions है, homework questions है, so directly यहाँ चाट GPT में बस डाल देंगे तो solution automatically निकल के आ जाएगा, अभी थोड़ा, हम थोड़ा सा, like reasoning type questions, जैसे की like generally हमारे आते हैं, competitive exams में उस type को कुछ देते हैं, so if eight men can do a piece of work in say five days, मैं रादम लिके रहूं, seven women can do the same piece of work in a four days, okay, then in how many days, four men and five women can do the same piece of work, okay, so अभी हम देखते हैं, यह वाला question चाट GPT solve कर पाता है कि नहीं, okay, okay, so इसने क्या क्या है पहले, so इसने लिख देखते हैं, eight men can do the work in five days, so total men days required to complete the work is 40 men days, similarly seven women can do the work in four days, so total women days is 28, now let's calculate how many men days and women days are required to complete the work, when four men and five women together work together, so इसने फिर, okay, 40 men days plus 28 men days, so simplifying the equation, okay, 4D plus 5D equal to 40 plus 28, so 9D is 68, so D is 68 by 9, so therefore four men and five women can do the same piece of work in approximately 7.56 days, so इसने इस वाले प्रोब्लिम को ये रैंडम में ने दिया था, so I think इसने सही सॉल्व किया है, नीचे जरूर कमेंट करके बताना कि एक्चुलिए सही आंसर है कि नहीं, okay, जो लोग आप अंप्टेटिव एक्जाम से रिपायर कर रहे हैं, I think ये लोग डिवाइट करके करते हैं, something like 1 by 40, ये 1 by 20 होता है, फिर आम उस पो अड़ करके वो सॉल्व करते हैं, so definitely solve करके नीचे कमेंट में बताना कि जैट जीपिटी ने इस पोस्ता ही अंसर दिया है कि नी, so अब देख सकते हो, like this is the next thing, so ये हाड, इतना हाड प्रोब्लेम्स भी सॉल्व कर रहा है, so अब इंटलिजन समर सकते हो अभी ये हाल है, so in future तो ये आई थिंक बहुत कुछ सॉल्व कर पाएगा, so human effort, पता नहीं, रिक्वायर होगा भी ये नहीं, okay, so anyways, so do let me know in comments, अपने और क्या-क्या इसको मुश्किल क्वेस्टिन्स पूचा है, okay, and recently लेकिज़ के क्वेस्टिन्स सॉल्व नहीं कर पाया था, but in future, I am pretty much sure कि वो भी सॉल्व कर रही है, okay, so do let me know in comments, आपने कौन से क्वेस्टिन्स पूचे और उसने चार्ज़ बिटे निसका सही आंसर दिया है ने, okay, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then, take care, thank you, bye-bye.